नमस्कार दोस्तों तो इस वीडियो में आपको यह जो मीनि फेन है इसको जो है किस टेप को इसके मोटर को रिपेर करते हैं उसके बारे में आपको बताओंगा इसका अल्डी मैं दो वीडियो बना चुका हूँ जिसमें एक में जो है वायर से रिपेरिंग से है आपald एक में दोस्त देव सिंग ने कमेंट्स किया था कि मेरा मोटर धीरे चल रहा है नीचे देख सकते हैं आप उसके कमेंट्स को तो उसके लिए मैं क्या करूं तो मैं आपको उसके लिए बताऊंगा उससे पहले एक रुक्वेस्ट हैं अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगे त अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब लिके हैं तो नीचे जो लाल कलर के लिए करके सांस्क्राइब binnen हो तो सबसे पहला तो हम लोग फोल लेते हैं इसके फूरे तो सीधा wire से USB wire से पूरा motor से जुड़ा हुआ है अगर आप मेरा वाला वीडियो नहीं देखे हैं जिसमें मैं इसको पूरे जितने भी wiring के problem थे button के problem थे सब को एक साथ हल करके दिखाया था तो अगर आप उसको नहीं देखे हैं तो उस video को ज़रुर देखेगा मैं उसका अगर आप सही वोल्टेज पर चलाएंगे तो खराब नहीं होता जर्डिली लेकिन अगर आपको व्ल्टेज यह है या ज्यादा हीट हो गया तो इसका मोटर खराब हो जाता है तो को देखें सबसे पहले तो मोटर को निकालने के लिए आपको इस तरह से इसके पूरा खुलना पड़ेगा क्योंकि जनरली हमाइंट इतना टाइट लगा हुआ है इसके यह जो आपको फेन जो घुमता है इसमें सबसे इसके आपको एक अलग स exemplo ख़िछना पड़ेगा पहले तो आप इसको धोड़ीला कर लेजिए फिर जोर से आप इसको खिचे खाली पॉइंट को पकड़ के देखिए ऐसा खीछने में नहीं निकला तो मेरे को इसको फ्लायर से उसके उसको पीछे को पहले खुलना पड़ा फिर उसके जो वहाई है उसमें लीट था उसको आई जादा है पहला एक मोटर है दूसरा मोटर है यह थोड़ा छोटा है लेकिन इस्ट में घोष जा रहा है यह भी आसानी से als फीट हो रहा है तो इसको हम लोग करेंगे क्योंकि यह जो है आसानी रहा है तो सबसे पहले इस municipality को लगा के देखेंगे तो यह जो है अच्छे से घुमा पाएगा कर नहीं जो फेन का ब्लेड है इसको हम लोग सबसे पहले चेक करते हैं देखिए अब इसको यूएजबी से मैं लगाता हूं इसको चेक करता हूं देखिए चल तो रहा है लेकिन इस पीड काफी स्लो है यह देखिए असानी से कोई मतलब नहीं है तो यह मोटर तो सही नहीं अब जो है एक और मोटर जो है जो प्लेड के जो हुआ है प conviction काश्वार्य जो थोड़ा से टाईट है उसको भी देखेंगे लेकिन उसकल चला करकर के लगा लेंगे प्लें कि सही तके मादला है लेकिन यह की Indian आ दाइब इसको रिपेर करने कोशिश करें अगर उसका क्वायल खराब नहीं हुआ जाया तो पीछे का जो सौफ्ट लगे हैं जिसमें से जो जुड़े हुए हैं उसका जो सौफ्ट है जुड़ा हुआ है पीछे में एक ब्रस टेप के लगे रहते हैं वह ब्रस खराब हो गया देखें मैं फोटो दिखा रहा हुँ आपको यह देखें एक साइट का ब्रस खराब हो गया वैसा अगर खराब है तो आप उसको क्या करेंगे दूसरा जो कोई भी मोटर खरी दिये मार्केट में बहुत सस्ते मिल जाता उसी साइच का यह देखें जो मैं पहले आपको टेस्ट करके म नचist है उसके मैं पीछे के ब्रस मिलेगा रही ही इसलिए पीछे का जो प्लेठ है उसको पूरा माय बदल देता हूं जो मेरा ओं जिसमाशेनल मोटर था जो इस मसिन के साथ लड यह स्वारी स्थेंट के साथ जो लगता था उसके साथ जो मोटर मिले थे उसको ही मैं क्या कर रहा हूं रिपे रहा हूं तो जया ततर पीछे के जो ब्रश हो खराब हुए रहते तू उस ब्रस की जगह मैं जो पूरी पीछे का प्लेट को भादल लेता हैं खाली ब्रस को पाने या या मिलना मुश्किल है तो ऐसा आप कोई भी दूसरा मोटर ले लिए सेम साइज का सस्ते मिलता है दस बिस रुपए का इसको आप खोल लिजे इसके पीछे के प्लेट को निकाल लिजे इसको आपको क्या करना पड़ेगा ऐसा कुछ दबाना पड़ेगा किसी भी ते कि इसमें तो इसमें वह ऐसी ब्रस लगे हुए है चोटे-चोटे वह जो है फिर से खराब हो सकते हैं इसलिए आप इसको लगाते समय जब लगाएंगे जो मेरे ओरिजिनल मोटर है उसके पीछे के ब्रस को बदलने को मैं काम कर रहा हूं तो देखिए ओरिजिनल मोटर के प फास्ट फारवर्ड में इस लेने चलाओं ताकि आपको समझ में आए कि इसको कैसे लगाना है मतलब स्लो मतलब यह नार्मल स्पीड है अब जो है इसको ऐसी दबा दीजिए पेचकस से जो किनारी किनारी है उसके बाद जो है अब इसको हम लोग क्या करेंगे टेस्ट करके देखेंगे जब यह हो गया तो सबसे पहले तो क्या करते हैं टेप लगा के पहले स्पीड टेस्ट कर लेते हैं इसमें वह ब्रस जो है काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है पीछे का जो प्लेट चेंज के हैं काम कर रहा है अब जो है जो पुराना मोटर लगाया थे उसको हटा देते हैं पिर से आब जो रेपैर किया उस मोटर को देके है हैं पाइंट उल्ता लग गया उल्ता में नहीं चल रहा है अब वह आपस मैंट को सीधा लगाते हैं देखिए काम करना चालोगा इस पीड पहले जैसे ही आ गया है उरीजिनल मोटर की जयाइं एक मतलब जो पहले चाहिए बस पिछे का प्रेट तो पिछे को प्रेट को बदलने से сторон कर देता हूं क्योंकि आंप और एक भून रहा था टो ये कि Bis भूम रहा था लगाना है उसम्मिर दिशा में ही घुमता चाइए इस रही है वहीजी देख के लगा यह वापस इसको लगा देते हैं जैसे लगा था तो वापस इसको fit देते हैं फिर से एक बाद Check करके देखते हैं। यह देखते हैं सेम है, कोई फरक नहीं पड़ा तो इसको अब हम लोग क्या करेंगे फिर आगे fit करना start करेंगे इसके सब बाकी जो यह क्योंकि नया प्लेट है इसलिए यहां पर soldering के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा थोड़ा सा पेश्ट वगर लगाना पड़ेगा रांगा लगाना पड़ेगा तो हम लोग अब इस चोटे mini fan है इसमें जो बहुत सारे problem आ थे कभी switch का problem आ रहा था कभी wire खराब हो रहा था कभी जिसमें यsb wire लगाने का पैंड दिया था वो खराब हो रहा था वो सब इस wire को बदलने से हो ख साल्व का इसमें क्या है मोटर लगे हुए और यह वायर है तो वायर को बदलने हैं और मोटर बदलना अगर आप दोनों को बदलना सिक्ग है दोनों को अगर आप सही तरह कैसा कर लिए तो आपको इसमे कभी प्रापलम नहेंगा जैосे अब जो है मैं मैं को सोल्डरिंग कर देता हूं इसके मोटर के दोनों पॉइंट पर मैं सोल्डरिंग कर लेता हूं इसके बाद जो है सोल्डरिंग करने के बाद जो है इसको टेस्ट करके देखें कि ताकि यह हम लोग के फिट करने के बाद कहीं जाम आम तो नहीं हो रहा है जैसे पहले चल रहा था वह ऐसी चल रहा है कि नहीं चल रहा है तो यह जो वायर यूज़ वाय से सीधा कनेक्शन देने का वीडियो जो है आल्रेडी मैं पहले डाल चुका हूं अगर आपको उसका लिंक मतलब उसको नहीं मिल रहे तो आपको मैं उसका लिंक को डिस्क्रिप्शन में या आई बटन पर दे दूंगा आप उस पर क्लिक करके आप उसको देख लिजेगा अब इसको वापस क्या करते हैं फिट करने स्टार्ट करते हैं देखे माई USB से जोड़ा होता है कि USB से जोड़ने के लिए केबल चाहिए और एक मोटर चाहिए मोटर बस आपको देखना पड़ेगा कि अच्छी क्वालिटी को होना चाहिए जो इसके फेन को गुमा सके मैं आपको बताया जैसे कि अच्छा सेम अगर ओरिजिनल मोटर है और उसको आप अगर जैसे इस वीडियो में बताया कि रिपेर कर सकते हैं इस टैप कर लिजे या तो फि लिजे के पैंट से इसको यह को गुशाना था तो इसको गुशा करने था इसलिए मैं इसको वापस फिर से निकाल के वापस कर लेता हूं अब फिर वापस क्या करूंगा पूरे बाड़ी को मतलब पूरे जो जो चीज खोला था उसको वापस क्या करूंगा लगा दूंगा इस तरह से आप इसके motor के problem को आप solve कर सकते हैं और यह आप motor को अगर आप solve कर लिए और दूसरे wire का problem solve कर लिए तो यह जो mini cooler है या mini fan है यह आपको हमेशा साथ देगा क्योंकि जेनरली इस में और कुछ हाई प्लास्टिक बाड़ी है तो इस तरह से इसको हम लोग पुरा ठीक कर लिए है और ऐसा करके आप इसको ठीक कर लीजिए और वापस हम वार रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीस इस वीडियो को लाइक देदीजेगा और हमारे चेनल प्यादी नए हो तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करके जरूर रखेगा इसी टाइप के अच्छे एच्छे वीडियो हम लोग डालते रहते हैं और आप subscribe करेंगे तो subscribe करके संख्या जो हम लोगों प्रोश्चाहित करती है इसलिए subscribe जरूर कर दीजेगा इससे subscribe करने से आपका कोई नुक्सान नहीं होता कि कोई भी personal जानकारी हम तक नहीं पहुंचती तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद